Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम देखें ये बनाने वाले हैं ड्रेस कान्हा जी के लिए। ये रहा सभी साइज़ के लिए measurement chart, किसी भी साइज़ में बनाइए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ये देखिए ये इस तरह से करके आएगा और यहाँ पे ये हम चिट चैट बटन बंद कर देंगे। उसके बाद ये हिस्सा यहाँ पे इस तरह से आएगा और ये हम उठा के ये वाले भी चिट चैट बटन बंद कर देंगे। तो आप देखिए कितना ईजिली ये आ गया है कान्हा जी को। इसमें नैपी भी है इनकी और चोली भी है, आप देख सकते हैं। एकदम सिंपल और आसान तरीके से मैंने आपको इसे बनाना बताया है और सभी साइज के लिए, तो आसानी से बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। चलिए वीडियो स्टार्ट करती हूँ, बट स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए शुरू कर लेते हैं और देखते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। ये देखिए मैंने यहाँ पे दो कलर में ऊन लिया है। ये मैं डबल करके इसलिए यूज़ करती हूँ क्योंकि ये बहुत पतला होता है। देखिए कढ़ाई करने के लिए आता है तो डबल करने पे हमारे नॉर्मल ऊन जितना मोटा हो जाता है, इसमें बिल्कुल भी रेसे नहीं निकलते हैं, आप कितना भी पहनाइए, तो इसलिए मैं इसे यूज़ करती हूँ। तो चलिए हम शुरू करते हैं। मैंने दो कलर लिया है और टू एम एम में क्रोशिया हुक ली हुई है, ये देख सकते हैं आप, टू एम एम की है। तो स्टार्ट करते हैं, किसी भी एक कलर से आप शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे इस तरह से करके एक लूप बना लेनी है। ये देखिए ये हमने लूप बनाई। अब इसमें अपने हुक को डालेंगे और डालने के बाद इस तरह से खींचेंगे। ये देखिए ये हुक में हमारा ये सरक रहा है आसानी से। अब यहाँ पे हम चेन बनाएंगे, तो ये ऐसे करके हमने एक चेन बनाई, ये दो चेन बनाई, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, अट्ठारह चेन हम बनाएंगे। उसके बाद देखिए एक चेन हमारे हुक में है, इसके बाद हम एक और दो, दो चेन छोड़ेंगे और जो तीसरी चेन है हम इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से किया, तीसरी चेन में हमने देखिए डाल दिया। डालने के बाद पीछे से ऊन को निकालेंगे, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार, हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई। फिर हमने इस तरह से किया, यही सेम चेन में जिसमें हमने बनाया था सेम चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, हमने एक चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाई है। फिर हमने इस तरह से किया। अब देखिए यहाँ पे हमें जो अगली चेन दिख रही है हम नेक्स्ट चेन में डालेंगे, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर वही चीज़ करनी है, देखिए इस तरह से किया, सेम चेन में जहाँ हमने डाल के बनाया वहीं पे डाल के निकालेंगे, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, हम एक एक चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो चलिए मैं बना लेती हूँ सभी चेन में दो दो बार, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखें ये इस तरह से, और यही सेम चेन में डाल के फिर से डबल क्रोशिया बन गई।
तो चलिए सभी चेन में बनाती हूँ दो दो बार, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए, ये एक रो मैंने बुन दी है, सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाया है। अब हम यहाँ पे अपनी सेकेंड रो बुनेंगे। तो सेकेंड रो के लिए मैं अपना ये दूसरा वाला कलर यूज़ करूँगी। ये इस तरह से करके हम लगा लेंगे। ये देखिए, ये ऐसे करके इसे यहीं पे हम टाइट खींच लेते हैं। अब यहाँ पे टर्न कर लेना है। टर्न करने के बाद देखिए एक और दो, दो हमने चेन बनाई, इसे टाइट खींच लेते हैं यहाँ पे। अब हमें क्या करना है, ये देखिए इस तरह से करेंगे। जो पहली चेन दिख रही है हम इसमें डालेंगे तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, यही सेम चेन में डाल के फिर से हम डबल क्रोशिया बना लेंगे, ये इस तरह से। अब इसके बाद हमें दो चेन में एक एक बार बनाना है। तो नेक्स्ट चेन में हमने देखें एक बार डबल क्रोशिया बनाया, फिर इसके बाद वाली जो चेन है इसमें भी हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाया, और जो तीसरी चेन आएगी इसमें हम दो बार बना लेंगे। ये देखें, ये एक और यही सेम चेन में एक और बार। यही चीज़ हमें पूरी रो पे करनी है। अब देखिए अगली दो चेन में एक एक बार बनाना है, ये इस तरह से। ये देखें, ये एक बार मैंने डबल क्रोशिया बनाया, फिर इसके बाद वाली जो है इसमें भी एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, और जो तीसरी चेन आएगी इसमें दो बार बुन लेना है। ये एक हो गया और यही सेम चेन में डाल के एक और बार। इसी तरह से हम अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे, दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये देखिए यहाँ पे हमारी सेकेंड रो कंप्लीट हो गई है। इसे हम इस तरह से ऐसे लंबा करेंगे और इधर से अपना ये, ये वाले ऊन से, ये देखिए जो लंबा वाला है यहाँ पे, इससे हम अपनी बुनाई स्टार्ट करेंगे। तो चलिए दिखाती हूँ कैसे बुनना है। ये देखिए, इसे आप ले लीजिए, यहाँ पे हम ऊपर से ऐसे करके और इसे निकाल लेंगे। ये देखिए, निकालने के बाद हमने एक, दो, दो चेन बनाई। इस तरह से करेंगे, सेम चेन में डाल के डबल क्रोशिया बुन देंगे। ये देखिए बुन दिया। अब हमें क्या करना है, चार चेन में एक एक बार बुनना है और पांचवी चेन में दो बार। तो देखिए इस तरह से एक चेन में एक बार हो गया, दूसरी चेन में एक बार डबल क्रोशिया, तीसरी चेन में एक बार डबल क्रोशिया, चौथी चेन में एक बार डबल क्रोशिया और पांचवी चेन में दो बार। ये देखें, ये एक और ये सेम चेन में डाल के दो। फिर यही चीज़ रिपीट करनी है चार चेन में एक एक बार। तो देखिए पहली चेन में एक बार बनाया, दूसरी चेन में एक बार बनाया, तीसरी चेन में एक बार बनाया, चौथी चेन में एक बार बनाया, अभी हमारी पांचवी चेन आ गई है, इसमें दो बार बुनेंगे, ये एक और ये दो। इसी तरह से अपना पूरा रो कंप्लीट करना है। तो चलिए बुनते हुए लास्ट तक आती हूँ, क्योंकि ये वाला भी ऊन ऑरेंज वाला भी दिखाना है कि इसे हम कैसे सही करेंगे। चलिए आती हूँ, चार चेन में एक बार और पांचवी चेन में दो बार बुनना है। ये देखिए, ये बुनते हुए मैं लास्ट तक आ गई हूँ। यही वाला ऊन हमें फंसाना है, तो कैसे फंसाना है आप ध्यान से देखिए। ये अभी इसके बाद हमारे पास एक चेन बची है, तो इसमें पहले हम नॉर्मल बुन लेते हैं इस तरह से। अब देखिए इसे कैसे फंसाना है, तो यहाँ पे इसे ये ऐसे करेंगे, ये हमने बुना। और अपने ये देखिए, ये जो हमारा ऊन दिख रहा है, ये आप पैसे लपेट लीजिए, ये ऊन दिख रहा है इसमें डालेंगे। डालने के बाद ये देखिए यहाँ नीचे डालेंगे इस तरह से, और ये हमने ऊन को निकाला, इस ऊन को हम यहाँ ऑरेंज वाले में से निकाल देंगे, ये ऐसे करके। ये देखिए अभी हमारा फंस गया है। अब यहाँ पे दो फंदे से एक बार, फिर दो फंदे से एक बार, बस ये हो गया है। अब हमें क्या करना है, ऑरेंज वाला ऊन इस तरह से टाइट खींच के और ऊपर लेके आ जाइए, बस। अब इसे हम कट कर देंगे, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। हमें अब क्या करना है, सभी चेन में एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनानी है। तो इस तरह से एक दो, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद ये हमने किया, फर्स्ट जो चेन है इसमें डालेंगे फंदा, देखिए इस तरह से निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार देना है, इसे हम हाफ डबल क्रोशिया बोलते हैं। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर इस तरह से किया, अगली चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। ऐसे करके हम यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए, ये हम लास्ट तक आ गए हैं। अब हमें यहाँ पे नॉट लगानी है। कैसे लगाएंगे, इस तरह से एक चेन बनाई, लंबा किया और यहाँ से एक चेन और बना लीजिए, मैं हाथ से ही कर ले रही हूँ, इसे कट कर लेंगे। ये हमारी नॉट आ गई, ये देखिए इस तरह से ये बुन के रेडी हो गया है। इस तरह का पीस हमें बनाना है। ये देखें बहुत इजी है इसे बनाना। अब चलिए मैं आपको measurement समझाती हूँ सभी साइज का एकदम डिटेल में कि इतना आप कैसे बनाएंगे। अब measurement chart समझाने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, ये मैंने बनाया है छः नंबर के काना के लिए। मैंने अट्ठारह चेन बनाई है। अट्ठारह चेन में मैंने दो दो बार डबल क्रोशिया बना ली फर्स्ट रो में। सेकेंड रो में मैंने क्या किया है, एक चेन में दो बार और दो चेन का गैप दिया है, फिर तीसरी चेन में दो बार, फिर दो चेन का गैप दिया है। जब हम फोर्थ रो में आए हैं तो मैं चार चेन का गैप दिया है और पांचवी चेन में दो बार बनाया है और लास्ट वाली रो हमारी हाफ डबल क्रोशिया की है। यहाँ पे मैंने एक दो तीन, तीन रो डबल क्रोशिया की और एक हाफ डबल क्रोशिया की बनाई है, इसलिए हम इसे थ्री पॉइंट फाइव कहेंगे, तीन पूरा पूरा और एक आधा।
अब आप चेन देखिए सभी साइज में कितनी कितनी बनानी है। तो जीरो साइज़ में आपको छः चेन बनानी है, एक नंबर में आठ, दो नंबर में दस, तीन नंबर में बारह, चार नंबर में चौदह, पाँच नंबर में सोलह, छः नंबर में अट्ठारह, सात नंबर में बीस, आठ नंबर में बाईस, नौ नंबर में छब्बीस और दस नंबर में तीस। ये तो मैंने आपको चेन बता दी। अब मैं आपको रो बताती हूँ। जैसे यहाँ पे एक, दो, तीन, साढ़े तीन रो मैंने बुनी है। तो देखिए जीरो साइज़ में आपको वन पॉइंट फाइव मीन्स एक रो डबल क्रोशे की और दूसरी रो हाफ डबल क्रोशे की, दो रो बुननी है। एक नंबर में भी दो रो बुननी है, दोनों हमारी डबल क्रोशे की रहेगी। दो नंबर में हम टू पॉइंट फाइव मीन्स तीन रो बुनेंगे, दो हमारी डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की। तीन और चार नंबर में हमें तीन तीन रो बुननी है, तीनों हमारी डबल क्रोशे की रहेगी। पाँच और छः नंबर में हमें थ्री पॉइंट फाइव मीन्स तीन रो डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की बुननी है, जैसा कि हमने यहाँ पे बुना हुआ है। सात नंबर में हमारी चार रो रहेगी, चारों डबल क्रोशे की रहेगी। आठ नंबर में हमारी पाँच रो रहेगी, चार डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की। नौ नंबर में हमें पाँच रो बुननी है, पाँचों डबल क्रोशे की। और दस नंबर में हम छः रो बुनेंगे, छः डबल क्रोशे की। तो ये तो मैंने आपको रो बता दिया है। अब मैं आपको समझा देती हूँ। सबसे पहली रो आप किसी भी साइज में पहली रो बुनिए, सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया। दूसरी रो में दो चेन का गैप देंगे, एक चेन में दो बार, दो चेन का गैप देने के बाद तीसरी चेन में दो बार। तीसरी रो में एक चेन में हम दो बार बुनेंगे, चार चेन का गैप देंगे, फिर पांचवी में दो बार। तीसरी रो जब आएगी तो हमें क्या करना है, एक चेन में एक बार छः चेन का गैप देना है, उसके बाद सातवीं चेन में दो बार। जब हमारी उसके बाद वाली रो आएगी तो छः चेन की गैप की जगह हमारी आठ चेन का गैप होगा। ऐसे ही दो दो चेन का गैप बढ़ता जाएगा। बस ध्यान ये देना है कि हमारी लास्ट वाली रो चाहे किसी भी साइज में बनाइए, हाफ डबल क्रोशे की आती है, डबल क्रोशे की आती है, लास्ट वाली रो हमारी जब भी आएगी उसमें कोई भी फंदे बढ़ेंगे घटेंगे नहीं, हमें नॉर्मल उसे सभी चेन में एक एक बार बुन देना है। बहुत ईजी है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब हमें यहाँ पे इसे बढ़ाना है। कैसे देखें, इस तरह से हम इसे मोड़ लेंगे बीच से, ये हमें सेंटर वाला हिस्सा मिल गया। ये देखिए सेंटर में मिल गया है। तो यहाँ पे छः नंबर में मुझे सात चेन लेनी है। ये देखिए सेवन मैंने लिखा हुआ है, तो ये हमारा बीच वाला मिल गया है। तो तीन मैं इधर से ले लूँगी और तीन इधर से, तो हमारा सात हो जाएगा। तो ये देखिए बीच वाला है, तो एक दो तीन, तीन यहाँ से हम ले लेंगे। तो ये देखिए यहाँ से शुरू कर लेते हैं इधर से। अब यहाँ पे टोटल सात चेन हमें बनानी है। सभी साइज में भी बता देती हूँ कि कितनी कितनी आपको लेनी है, बहुत इजी। पहले मैं इसे थोड़ा सा बुन लेती हूँ फिर बताती हूँ, नहीं तो देखिए हमने जो गिना हुआ है वो हमारा इधर उधर हो जाएगा। तो इस तरह से ऊन लगाएंगे, लगाने के बाद देखिए एक दो, दो चेन, ये जो दो चेन हमने बनाई है ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही माना जाता है। देखिए इस तरह से करेंगे, नेक्स्ट चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो डबल क्रोशिया हमारी हो गई।
ये फिर अगले वाले में बनाएंगे, तीन हो गई। फिर अगले वाले में बनाएंगे, चार हो गई। टोटल हमें सात बनानी है। फिर इस तरह से किया, अगले वाले में बनाया, ये देखें पाँच, ये हमारी छः और ये लास्ट सात। बस सात बन गई हमारी। हम इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद देखिए एक और दो, दो चेन बनाइए और सभी चेन में एक एक बार बनाते चले जाइए, आपकी यहाँ पे अपने आप ही सात आ जाएगी। जो हम दो चेन बनाते हैं उसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। ये देखिए आप चाहें तो गिन सकते हैं, अगर आप बिगनर हैं तो गिन गिन के बनाएंगे तो आपको ज़्यादा इजी हो जाएगा। देखिए मैंने दो चेन बनाई थी, एक हमारा वो हो गया, चार मैंने ये बनाई है, तो टोटल पाँच हो गया है अभी तक। ये हमारा छठा हो गया और ये देखिए लास्ट हमारा सातवां हो गया। एकदम ये बराबर और सीधा बुनता चला जाएगा। फिर टर्न कर लीजिए, दो चेन बनाई, ये एक डबल क्रोशिया हो ही गया, बाकी हम फिर से बना लेंगे वैसे ही। मैं आपको बता देती हूँ कितनी कितनी चेन आपको किस किस साइज में बनानी है। तो जीरो साइज़ में देखिए तीन चेन बना ले, तीन डबल क्रोशिया आपको लेनी है तीन चेन में। एक और दो नंबर में चार चार डबल क्रोशिया रहेगी, तीन नंबर में पाँच, चार नंबर में छः, पाँच और छः नंबर में सात सात रहेगी, सात नंबर में आठ, आठ नंबर में दस, नौ नंबर में बारह और दस नंबर में चौदह। तो चलिए अब मैं इसे बुन के लंबा करती हूँ, फिर मैं आपको बता दूंगी कि किस साइज में आपको कितनी रो बनानी है। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे बना के रेडी कर दिया है। टोटल यहाँ पे मैंने तेरह रो बुनी हुई है। सभी साइज में बता देती हूँ कि कितनी कितनी रो आपको बुननी है। तो देखिए जीरो साइज़ में आप पाँच रो बुन लीजिए, हमारी डबल क्रोशे की ही रो रहेगी सभी साइज में। एक नंबर में आप छः रो बुनिए डबल क्रोशे की, दो नंबर में सात रो, तीन नंबर में आठ रो, चार नंबर में नौ रो, पाँच नंबर में ग्यारह, छः नंबर में तेरह, सात नंबर में पंद्रह, आठ नंबर में सत्रह, नौ नंबर में उन्नीस और दस नंबर में इक्कीस रो बुननी है। इतना काम करने के बाद हमें इस पे लगाना है चिट चैट बटन। तो कैसे लगाएंगे, जिस भी साइज के लिए आप बना रहे हो उस साइज के कान्हा जी को आपको लेना है। और देखें ये इस तरह से ये आगे से आएगा, ऐसे करके हमें रखना है पीछे। ये देखें यहाँ पे मैंने रखा इस तरह से और यहाँ पे आप इस पे चिट चैट बटन लगा लीजिए। तो मैं यहाँ एक लगाऊंगी जहाँ पे देखिए ये लास्ट में आ रहा है, यहीं पे आप मार्क कर सकते हैं। तो मैंने देखिए ये चौक लिया और इसे अच्छे से फिट करके पूरा और मार्क कर लूँगी यहाँ पे, ये इस तरह से। तो एक चिट चैट बटन हम यहाँ पे बंद करने के लिए लगाएंगे और दूसरी वाली देखिए हमें कहाँ पे लगानी है, ये ऊपर वाला हटा देना है, नीचे वाले पे लगानी है। तो देखिए नीचे वाला इस तरह से आएगा, तो एक यहाँ पे हम लगा लेंगे, दो लगानी है। अब चिट चैट बटन लगाना तो आप सभी को आता ही होगा, उसमें बताने जैसा कुछ है नहीं। तो चलिए मैं लगा लेती हूँ।
ये देखिए मैंने यहाँ पे चिट चैट बटन लगा दिया। ये दोनों जो हमारा है यहाँ यहाँ पे है और दो हमारा पीछे की साइड दिखेगा आपको। ये देखिए एक यहाँ और एक यहाँ। और ये रहा measurement chart, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलिए पहना के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे छः नंबर को पहना दिया। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये फिट है आगे से, और बैक से भी मैं आपको दिखा देती हूँ, बहुत अच्छे से ये फिट हो गया है। आप बैक से भी देख सकते हैं बहुत अच्छे से फिट है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। I hope video आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।